दोस्तों, आज के इस डिजिटल ज़माने में अगर आप लोन लेना चाहते हैं तो आपको लोन मिलने के काफ़ी सारे ऑप्शन आपके पास होते हैं, क्योंकि आप लोग अलग अलग जगह से ट्राई करते हो और बहुत सारी बैंक और एनबीएफसी में लोन देने का प्रोसेस काफ़ी जटिल नहीं रहा है। तो आप ऑनलाइन भी अब लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो, लेकिन ऑनलाइन लोन अप्लाई करने के बाद कुछ समय लगता है, जिसके बाद आपको लोन मिलता है। तो ऐसे में वो लोग जिनको अर्जेंटली पैसा चाहिए होता है उनको लोन नहीं मिल पाता है। तो इसीलिए बैंक की तरफ से और काफ़ी सारी एनबीएफसी कंपनी की तरफ से emergency loan प्रोवाइड किया जाता है। तो ये emergency loan kya hota hai और कैसे ले, इसी के बारे में आज के इस वीडियो में हम जानेंगे। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा और अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नए वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है एजाज और आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि emergency loan kaise le. तो emergency loan का मतलब turant loan भी होता है। तो अब जान लेते हैं कि emergency loan kaise le. दोस्तों, अगर आप लोगों को किसी भी कारण से emergency loan लेने की ज़रूरत पड़ती है तो ऐसी स्थिति में बहुत सारे ऐप आपको मोबाइल एप्लीकेशन में मिल जाएंगे, यानी कि प्ले स्टोर पर आपको बहुत सारे ऐप या फिर एनबीएफसी कंपनियां मिल जाएगी जो कि आपको turant loan प्रोवाइड करने का दावा करती है। लेकिन आप लोगों को emergency loan कभी भी इस इन ऐप से नहीं लेना चाहिए, बल्कि लोन भी बैंक से ही लेना चाहिए। और जो भी एप्लीकेशन ये लोन देते हैं उनकी ब्याज दर काफ़ी ज़्यादा होती है, क्योंकि ये अनसिक्योर लोन होते हैं। इसलिए आपको ऐप से लोन नहीं लेना चाहिए, बल्कि आपको बैंक से ही या फिर बैंक की वेबसाइट से लोन लेना चाहिए। इसलिए हमारे भारत देश में बहुत सारी ऐसी बैंक है जो कि आपको सिबिल स्कोर के आधार पर आपको turant loan यानी कि emergency loan प्रोवाइड कर देती है। तो अगर आपको बैंक में आपके अकाउंट की फाइनेंशियल लेन देन बहुत ही अच्छी है और आपका क्रेडिट स्कोर भी काफ़ी अच्छा है तो आपको किसी भी अच्छी बैंक से emergency loan तुरंत ही मिल जाता है। आपको इसके लिए बस ऑनलाइन अप्लाई करना होता है। अगर आप लोग नेट बैंकिंग का इस्तेमाल करते हो तो आप ऑनलाइन भी लोन लेने के लिए अप्लाई कर सकते हो। लेकिन जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि emergency loan तभी मिलता है जब आपका सिबिल स्कोर अच्छा चल रहा हो। और अब जानते हैं कि emergency loan लेने के लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर होते हैं। तो अगर आप ऑनलाइन प्रोसेस करो या ऑफलाइन प्रोसेस करो, ये सारे डॉक्यूमेंट आपको लगेंगे, जिसमें पहला है आधार कार्ड, पैन कार्ड, आपका बैंक अकाउंट, आपका मोबाइल नंबर और आपकी एक फोटो सेल्फी। इसके साथ अगर आप ऑनलाइन अप्लाई कर रहे हो तो आपका वीडियो केवाईसी होगा और आपको बैंक अकाउंट स्टेटमेंट भी देना पड़ेगा emergency loan लेने के लिए। और अब जानते हैं कि emergency loan की ब्याज दर कितनी होती है। दोस्तों, बहुत सारी एप्लीकेशन और फाइनेंशियल कंपनी जिस प्रकार की emergency loan दे रही है उसमें उनकी ब्याज दर छत्तीस परसेंट से लेकर के चालीस परसेंट सालाना तक की होती है। इसलिए जब तक कोई भी बहुत ही बड़ी इमरजेंसी ना हो तब तक आपको लोन नहीं लेना चाहिए, क्योंकि ये ब्याज दर काफ़ी ज़्यादा होती है। और अब जानते हैं कि turant loan kaise prapt kare. दोस्तों, किसी भी समय अगर आप पर कोई इमरजेंसी आ जाती है और अचानक से पैसों की ज़रूरत पड़ती है तो ऐसे में आप अपनी बैंक से जाकर emergency loan ले सकते हैं। लेकिन इसके लिए आपका सिबिल स्कोर अच्छा होना बहुत ही ज़रूरी होता है, क्योंकि तभी आपको turant loan मिल पाएगा, यानी कि turant loan प्राप्त कर सकोगे। और अब जानते हैं कि emergency loan kya hota hai. दोस्तों, अगर कभी भी हमारे ऊपर कोई ऐसी परिस्थिति आती है जिसमें हमें तुरंत पैसों की ज़रूरत पड़ती है और अगर पैसे हमारे पास नहीं होते हैं तो ऐसी स्थिति में हम लोन लेते हैं और यही लोन को emergency loan कहते हैं। और अब जानते हैं कि emergency loan कब मिलता है। तो अगर आपके बैंक अकाउंट में अच्छी तरह से पैसों का लेन देन चलता रहता है और आपका क्रेडिट और सिबिल स्कोर काफ़ी अच्छा चल रहा होता है तभी आपको emergency loan मिलता है।
तो इसी के साथ आज के इस वीडियो को खत्म करते हैं, लेकिन इससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि अब हमने हमारी वेबसाइट भी लॉन्च कर दी है। तो अगर आप गूगल पे जाओगे, सर्च करोगे azazkaladiya तो आपके सामने हमारी वेबसाइट आ जाएगी। उसके ऊपर क्लिक करके आप हमारे और भी आर्टिकल पढ़ सकते हो। तो वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा और व्हाट्सएप ग्रुप में और भी अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर कीजिएगा। और ऐसे इन्फॉर्मेशनल वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि जब भी कोई नया वीडियो मैं अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। और इस वीडियो से संबंधित किसी भी तरह का प्रश्न पूछने के लिए नीचे comment करें। दोस्तों अगर आप लोग चाहते हो कि आपके किसी टॉपिक के ऊपर भी मैं कोई वीडियो बनाऊं तो वो टॉपिक आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो।